Hello friends, welcome back to our channel be natural with Mahi. Guys, आप सब सबका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। और मेरी आज की जो वीडियो है वो तो आपको थंबनेल से वैसे पता चल ही चुका होगा, फिर भी मैं आपको बता देती हूँ कि ये है मेरी summers के लिए कि हमें foundation कैसे अप्लाई करनी चाहिए। क्योंकि गाइस आप सब अच्छे तरीके से जानते हो कि जब हम summers में foundation अप्लाई करते हैं तो क्या होता है, वो पसीना आने की वजह से ना वो थोड़ी कैकी सी हो जाती है, या तो निकल जाती है या तो। आज मैं आपको बताऊंगी कि आपकी foundation summers में कैसे परफेक्ट दिखेगी और कैकी बिल्कुल भी नहीं लगेगी और ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग रहेगी। ठीक है गाइस, तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट, टाइम वेस्ट किए बिना। मेरी आज की जो वीडियो है आप सबके लिए तो है ही है, ये स्पेशली मेरी चाची जी के लिए हैं जिन्होंने मुझे कॉल करके फ़ोन करके बोला था उधमपुर से कि प्लीज़ वीडियो बनाना कि फेस मतलब कि summers में उनकी foundation जो है निकल जाती है तो उसको कैसे स्टे मतलब लॉन्ग लास्टिंग बनाना है और वो निकले ना तो कैसे हम अपनी foundation को परफेक्ट बना सकते हैं। ओके गाइस, तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि मेरे मेरी जो नेक्स्ट वीडियोस हैं आ, आने वाली हैं जो नई नई वो आप तक रेगुलर पहुंचती रहें। ओके गाइस, तो चलिए करते हैं स्टार्ट। ओके गाइस, तो चलिए करते हैं अपनी वीडियो को स्टार्ट। तो ये है मेरी डर्माकॉल की foundation, मेरा पहले भी इस पर एक वीडियो बन चुका है। और ये है मेरी दूसरी लैक्मे की मूस, ये भी foundation बहुत ज़्यादा अच्छी है गाइस। और ये कोई थिक foundation नहीं है, बिल्कुल ऐसे ड्राई सी और बहुत अच्छी हर एक स्किन पे चल जाती है, बट ये स्पेशली ऑयली स्किन के लिए बहुत अच्छी है। और आज जो हम लगाएंगी वो ये डर्माकॉल की है। summers में मैं आपको दे ये दोनों फाउंडेशंस बोलूँगी कि आप अप्लाई कर सकते हो, बट और भी हैं, बट मैं इन दोनों को ही ज़्यादा प्रेफरेंस देती हूँ। और रिसेंटली मैंने रेवोल्यूशन की मंगवाई है तो वो उसका भी आप वीडियो जाके चेक कर सकते हो। फर्स्टली आपको क्या करना है, गुड वाइब्स का toner लेना है, cucumber वाला ग्लो toner है। तो गाइस ये बहुत अच्छा है, मैंने अभी रिसेंटली ही मंगवाया था बट मुझे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा ये। सबसे पहले अपने फेस को इससे रिफ़्रेश कर लीजिए। सबसे पहले अपने फेस को क्लीन करना है, उसके बाद ही आपको जो भी करना है, ठीक है। इसको पहले अच्छे से toner को फेस पे लगा लीजिए, उसके बाद इसको थोड़ा सा ड्राई होने दीजिए। ये है मेरा गुड वाइब्स का आलमंड वाला serum, आप देख सकते हो।
ये भी serum बहुत ज़्यादा अच्छा है गाइस, सीरियसली। मेरे पास आपने मेरी बाकी वीडियोस में जो देखी होंगी उनमें मैंने वो रोज़ वाला serum यूज़ किया, वो भी बहुत अच्छा है। वो थोड़ा ड्राई स्किन वालों के लिए और सॉरी ऑयली स्किन वालों की, और ये अगर आपने अपनी स्किन टोन को थोड़ा ब्राइट करना चाहते हो तो उसके लिए। अगर आपकी स्किन टोन थोड़ी अनइवन सी है, टैनिंग है, तो उसके लिए ये बहुत अच्छा है। ये आपकी स्किन की टोन को इक्वल करेगा और साथ में गाइस इसमें क्या है कि आपका फेस जो है ग्लोई और ब्राइटन हो जाएगा। इसको अभी मैंने ज़्यादा बार यूज़ नहीं किया है, जस्ट वीडियोस में तो बिल्कुल नहीं किया हुआ, ऐसे मैंने इसको एक दो बार यूज़ किया हुआ है, मुझे तो अच्छा लगा। इसकी थोड़ी कंसिस्टेंसी जो है वो थोड़ी ऑयली सी है, अदरवाइज़ आप भी इसे ट्राई करके देख सकते हो गाइज़, काफ़ी अच्छा है। ओके, तो आप लोगों को एक चीज़ बता दूँ, ये मेरी स्किन देखिए, मैं आपको एक चीज़ बता दूँ कि मेकअप करने से पहले अपने फेस को जितना अच्छा हो सके उतना ज़्यादा मॉइस्चराइज़ कीजिए, और बेस जितना ज़्यादा अच्छा होगा मेकअप आपका उतना फ्लॉलेस दिखेगा। ठीक है गाइज़, तो बहुत सारे मेनली जो foundation में प्रॉब्लम होती है कैकीनेस की या कुछ भी, उसका मेन रीज़न यही होता है कि हमारे बेस जो है वो सही नहीं होता है। तो मेरा serum थोड़ा कम था, मैंने भर भर के लगाया है serum, आप देख सकते हो। और अंडर आइज़ में और आइज़ के ऊपर भी ज़रूर लगाइए, इससे जो अगर डार्क सर्कल्स वगैरह हैं वो भी चले जाएंगे। मेरे भी थोड़े बहुत हो गए हैं आजकल, रात को थोड़ा लेट ही सोने होता है। मैं एक्चुअली ब्लॉग्स पे भी थोड़ा काम कर रही हूँ, तो that's why कि रात को टाइम हो जाता है थोड़ा। इसी तरीके से हल्के हाथों से आपको करनी है मसाज, ठीक है। और इसको मसाज करने के बाद भी गाइस आपको थोड़ी देर का ब्रेक देना है कि ये अच्छे से आपके फेस में ऑब्जर्व हो जाए। आप कुछ भी स्टार्टिंग में जब भी फेस पे toner लगाते हो उसको भी दो मिनट दो कि वो अच्छे से फेस पे ऑब्जर्व हो जाए। serum लगाते हो या कोई मॉइस्चराइज़र क्रीम लगाते हो तो उसको भी थोड़ा टाइम देना बहुत ज़रूरी है गाइस, ठीक है। देखिए मैंने दो दो मिनट भी अच्छा मेरा प्रॉपरली दो मिनट के बाद अच्छे से ऑब्जर्व हो चुका है। आप देख सकते हो मेरी स्किन कितनी ज़्यादा ग्लोई लग रही है इस serum के साथ। अंडर आइज के नीचे भी बिल्कुल अच्छा फ्लॉलेस सी स्किन लग रही है और आपका मेकअप भी अच्छा लगेगा इसके साथ। जितना अच्छा बेस होगा मेकअप उतना ज़्यादा अच्छा लगेगा।
ओके गाइस, तो ये है मेरी गुड वाइब्स की क्रीम जो कि आप लोग जानते हो, ये मेरी day cream है। तो ये क्रीम मैं एज अ मॉइस्चराइज़र भी यूज़ कर रही हूँ, ठीक है। ये बहुत अच्छी क्रीम है गाइस, कसम से बहुत ज़्यादा अच्छी क्रीम है ये। मैं ज़रूर आप लोगों को बोलूँगी कि आप लोग लीजिए, ट्राई करके देखिए। यूज़ करने के बाद ही पता चलता है। ये मेरे पास अभी मतलब कि हो गए हैं कुछ टाइम मेरे को मंगवाए हुए, बट मुझे अच्छा लगा इसका। ये क्रीम का वर्क जो है काफ़ी अच्छा है। मॉइस्चराइज़र भर भर के लगाइए गाइस। अगर आपको फ्लॉलेस अपना मेकअप बताना, इतना ज़्यादा भर भर के भी नहीं लगाइए। मेरा देख लीजिए मैंने कितना लगाया। बस इसी तरीके से अपना बेस जो है आपने रेडी करना। ओके, तो आप देख सकते हो मैंने फेस पे लगा ली है। कंफ्यूज हो गई हूँ, पता नहीं समझ नहीं आ रहा <laughs> क्या कर रही थी। मेरे एक्चुअली हाथ जो है वो बहुत ज़्यादा ड्राई हो गए थे, तो इसीलिए तो मैंने हाथों को थोड़ा सा पानी से गीला किया और then मैंने अपना मॉइस्चराइज़र जो है वो जो क्रीम थी वो मैंने अच्छी तरीके से अप्लाई। देखिए गाइस, मेरे फेस लगाते लगाते कितना अच्छा ग्लो सा आ गया क्रीम को लगाते ही फेस पे। अगर रेगुलर यूज़ के लिए भी आप, रेगुलर यूज़ के लिए ही होती है वैसे, जो लोग ज़्यादा, मैं उनको प्रेफर करूँगी जो foundation ज़्यादा अप्लाई करना जिनको नहीं अच्छा लगता है वो ये क्रीम यूज़ कर सकते हैं रेगुलर यूज़ के लिए, ऑफिसेज या कॉलेजेस वगैरह जाने के लिए। देखिए स्किन कितनी अच्छी लग रही है, शाइन आ जाती है फेस में। ड्राई स्किन नहीं होनी चाहिए गाइस, कभी भी आप foundation लगाते हो ना, अगर आपकी ड्राई स्किन है तो कोशिश कीजिए जितना ज़्यादा अच्छा अच्छे तरीके से आप मतलब कि बेस अपना रेडी करो, जितना ज़्यादा मॉइस्चराइज़र serum, या फिर अगर आपके पास मॉइस्चराइज़र serum नहीं है तो आपके पास वो होगा गाइस, वैसलीन का एक मॉइस्चराइज़र आता है, वो भी काफ़ी अच्छा डीप मॉइस्चराइज़र, वो भी अच्छा है, ठीक है। दो मिनट के लिए इसको भी मैंने छोड़ा। ये देखिए अब मेरी स्किन अच्छी लग रही है, काफ़ी ज़्यादा ऐसे ग्लोई सी लग रही है, ठीक है। तो नाउ अभी हम क्या करेंगे, करेंगे अपनी foundation अप्लाई। यह है मेरी डर्माकॉल की foundation की, इसका मैंने काफ़ी पहले एक वीडियो बनाया था आ, उसके बाद। और ये है हमारी lakme की moose, देखिए जो कि मैंने आज आपको बताया कि आज हम डर्माकॉल अप्लाई करेंगे, lakme moose और ये दोनों क्रीम्स मैंने पहले ही बताया कि बहुत अच्छी क्रीम्स हैं ये, आप लोग summers में इन्हें अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। मे बी आज आप मेरी आवाज़ आप लोगों को अच्छी आ रही होगी। ये देखिए मैंने foundation एक साइड अप्लाई की है, डॉट डॉट करके ऐसे ही आपको लगानी। गाइस जो डर्माकॉल की foundation है ना, ये बहुत ही अच्छी foundation है। बस इसकी एक प्रॉब्लम है, ये बहुत कॉस्टली, थोड़ी एक्सपेंसिव आती है, टू टू थाउजेंड के करीब ये foundation पड़ती है। तो बट जो लोग ट्राई करना चाहें तो प्लीज़ मैं कहूँगी ज़रूर ज़रूर ट्राई करें इस foundation को। देखिए लाइक फुल कवरेज foundation है गाइस, इसके साथ आपको कंसीलर या कुछ ऐसे वैसे कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है। आप देख सकते हो मेरे फेस में मतलब कि एकदम से इतना से ग्लोई सा मेकअप लगने शुरू हो जाता है। जब ये लिप्स पे भी ज़रूर लगाएं, जब आप लिप्स पे अगर ये इसकी कोटिंग दोगी या कंसीलर की, जब भी आपके क्रैक लिप्स होते हैं उस पर लगाओगे ना ये, तो गाइस वो हील कर, मतलब कि पूरे से जो दरारें होती हैं वो कवर हो जाती हैं इससे, तो लिपस्टिक जो है वो स्मूथ लगती है। इसी तरीके से अपने आईज़ वगैरह को पूरे तरीके से अच्छे तरीके से कवर कर लीजिए। अपनी स्पंज को हमेशा थोड़ा सा गीला करके पानी अच्छे से उसमें से निकाल के ना, then इसको डैप डैप करके आपने लगाना है उसको, जैसे मैं लगा रही हूँ वीडियो में, ठीक है। और देखिए डिफरेंस यहाँ से। और गाइज़ अपनी हेयर लाइन के पास भी कोशिश करें कि अच्छे से कवर अप करें, अदरवाइज़ फेस और हेयर लाइन में से वो दिख जाता है फिर कि वो foundation लगाई, मेकअप करा हुआ है। तो that's why कि आपको अच्छे से कवर अप फेस को और हेयर लाइन को करना चाहिए। देखिए जब आपकी पूरी foundation अप्लाई हो जाए ना गाइस, उसके ईयर्स को भी करना है, तो जब पूरी foundation अप्लाई हो जाए तो कोशिश कीजिए उसके बाद भी थोड़ी देर टैप टैप करके फेस पे स्पंज को करते रहिए, वो अच्छी तरीके से सेट हो जाएगी, ठीक है, पूरी तरीके से। और जब भी आप अप्लाई करें नेक पे और ईयर्स पे ज़रूर अप्लाई करें गाइस। देखिए मैं कैसे, मेरी अप्लाई हो चुकी है, मैं फिर भी डैप डैप करके इसको सेट कर रही हूँ ताकि वो फ्लॉलेस सी लगे, कोई कैकीनेस ना रहे फेस पे। ये बहुत अच्छी foundation है गाइस, मैं तो सच में बोलूँगी कि आप ये foundation ज़रूर एक बार ट्राई करनी चाहिए। थोड़ी सी है एक्सपेंसिव है, बट काफ़ी अच्छी foundation है ये। नाइट डे मेकअप के लिए भी काफ़ी अच्छी है, बट ये नाइट मेकअप के लिए तो बहुत ज़्यादा अच्छी है। इसका अगर आपने फुल रिव्यू देखना है तो गाइज़ मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसके लिंक, इस वीडियो को, मेरी पुरानी जो वीडियो है उसका लिंक छोड़ दूँगी, आप जाके मेरी देख सकते हो कि इसका डिटेल में डर्माकॉल पे मैंने एक वीडियो रेडी करी है कि किस टाइप की foundation है ये, क्या होता है, क्या है, फुल कवरेज है, वाटर वाटर प्रूफ है क्या, सब कुछ मैंने बताया हुआ है उसमें, आप जाके चेक कर सकते हो। प्लस इसमें कुछ उन्होंने बताया हुआ कि कुछ टाइम के बाद ये थोड़ा सा टोन इसका मतलब कि डार्क कर देती है, तो बट जब भी आप इसे ख़रीदें तो एक टोन अपने फेस से लाइटर, मतलब थोड़ा सा अगर आपका थोड़ा सा मतलब कि ब्राउनिश शेड है तो उससे थोड़ा सा ब्राइट में ख़रीदते, ठीक है गाइस। तो ये देखिए मेरी foundation जो है मैंने अच्छे तरीके से अप्लाई कर ली है। देखिए फेस मेरा फुल कवरेज दे दी है इसने, अंडर आइज पूरा फेस, ठीक है। ऐसे आपको अपनी जो भी foundation आप अप्लाई करते हो इस तरीके से करनी है। Then उसके बाद आपने क्या करना है, ध्यान से देख लीजिए कहीं से भी ऐसे ज़्यादा क्वांटिटी में लगी ना हो, उसको अच्छी तरीके से ब्लेंड करके उसके बाद आपने क्या करना है गाइस, कोई भी कॉम्पैक्ट या लूज़ पाउडर लेना है। कोई भी आप अपना कॉम्पैक्ट भी यूज़ कर सकते हो और लूज़ पाउडर अगर है तो वो भी यूज़ कर सकते हो। आपने क्या करना है, उसको अपने ऑल ओवर फेस पे आपने उसको लगाना है। summers में, विंटर्स में भी ऐसे कर सकते हो। इससे क्या होता है, हमारा मेकअप काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग रहता है गाइस, और काफ़ी अच्छी ज़्यादा देर तक टिका रहता है और कभी भी ना कैकीनेस नहीं आएगी आपके फेस पे, ठीक है। मैंने इसी तरीके से पूरे फेस पे अप्लाई कर लिया है। और गाइस मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, इस वीडियो में मैंने मेरे दिमाग से निकल गया आप लोगों को बताना कि लास्ट में सेटिंग स्प्रे ज़रूर यूज़ कीजिए। जब आप मेकअप मतलब कि foundation लगाते हैं उसके ऊपर जब ये पाउडर लगाते हैं ना, लूज़ पाउडर, उसके ऊपर आपने मेकअप मेकअप स्प्रे ज़रूर यूज़ करनी है, क्योंकि जब आप वो यूज़ कर लोगे उसके बाद वो आपका जो बेस है वो टिक जाएगा। उसके बाद आप कंटूरिंग, हाइलाइटर वगैरह मेकअप जो भी आई मेकअप करोगे उसके बाद करके उसके बाद एक बार फिर से आप उसे अप्लाई कीजिए मेकअप फिक्सर को। उससे क्या होगा कि मतलब कि आपकी ज़्यादा मतलब कि एक तो होता है ना कि एक टाइम तक हाँ इस वे से ज़्यादा देर टिकेगा, उससे एक थोड़ा एक्सेस टाइम में ले लेता है वो मतलब कि टिकने का, ठीक है। इस तरीके देखिए जैसे मैंने किया। अब ये मतलब कि summers में ये सबसे बेस्ट तरीका है foundation लगाने का, मतलब कि कोई भी वो करके foundation अप्लाई करके उसके ऊपर कॉम्पैक्ट या लूज़ पाउडर लगा के उसको एक्सेस में जो होगा वो निकाल दीजिए। तो गाइस I hope कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। तो अगर आपको हेल्पफुल लगी होगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर भी करें। मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मैं ताकि मैं आप लोगों के लिए ऐसी वीडियोस और लेके आती रहूँ। Please guys support me. Okay guys, तो इसी तरीके से एक्सेस जो होगा वो आपको निकाल देना है। देख लीजिए मेरी स्किन कितनी फ्लॉलेस सी लग रही है, कोई कैकीनेस नहीं है फेस पे, बिल्कुल भी नहीं है। बस आपको भी इसी तरीके से करना है, ज़्यादा एक्सेस में पाउडर नहीं लगाना है, बस थोड़ा थोड़ा। Okay guys.